हरियाणा में बजट सत्र का आज तीसरा दिन है और दूसरे दिन भी खूब हंगामा हुआ। आज तीसरे दिन क्या कुछ रहता है ये देखना होगा। सुबह 11 बजे से सत्र की कार्यवाही शुरू हो जाएगी। राज्यपाल के अभिभाषण को लेकर भी यहाँ पर चर्चा होनी है। नई आबकारी नीति का मुद्दा एक बार फिर से विपक्ष उठा सकता है। और कल की हम बात करें तो कल भी ये मुद्दा उठाया गया था और कल आवारा पशुओं का मुद्दा भी उठाया गया, शिक्षण संस्थानों को लेकर भी बात की गई और साथ ही मेडिकल कॉलेजेस को लेकर भी जो है सरकार को घेरा गया। तो कुल मिलाकर कई मुद्दे थे कल जिन पर विपक्ष ने सरकार को घेरा। और आज क्या कुछ खास रहता है, आज किस तरीके से जो है विपक्ष अपनी भूमिका निभाता है। और खास बात यह भी है कि कल जो हंगामा देखने को मिला, देखना होगा आज जो है किस तरीके से सरकार जवाब देती है, यानी कि जो मुद्दे विपक्ष ने उठाए हैं उन मुद्दों पर सरकार की तरफ से क्या जवाब दिया जाता है, ये देखने वाली बात रहेगी। और आज भी इस पर नजर हमारी रहेगी। 11 बजे से सदन की कार्यवाही शुरू हो जाएगी। बजट सत्र का आज तीसरा दिन है और तीसरे दिन भी जो है सदन की कार्यवाही के दौरान आसार यही है कि विपक्ष हंगामा कर सकता है, क्योंकि बजट से पहले, बजट सत्र से पहले जो प्री बजट बैठकें हुई उसे लेकर भी विपक्ष निशाना साध चुका है। तो आपको बता दें हरियाणा के बजट सत्र का, हरियाणा विधानसभा के बजट सत्र का आज तीसरा दिन है और तीसरे दिन भी जो है नई आबकारी नीति का मुद्दा एक बार फिर से उठाया जा सकता है। हालांकि कल की हम बात करें तो कल भी राज्यपाल के अभिभाषण को लेकर भी चर्चा हुई, आज भी राज्यपाल के अभिभाषण को लेकर चर्चा होनी है। और कल जो है विपक्ष ने राज्यपाल के अभिभाषण को एकदम नीरस करार दिया। उनका ये कहना रहा कि इसमें कोई भी ऐसी बात नहीं थी और जो घोषणाएं, जो अपने घोषणा पत्र में बातें शामिल की थी सरकार ने, वो जो है यहाँ पर नजर नहीं आई है राज्यपाल के अभिभाषण में। तो नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने भी सवाल उठाए और उन्होंने भी जो है नीरस करार दिया इस अभिभाषण को। और उसके अलावा पूर्व शिक्षा मंत्री गीता भुक्कल भी यही कहती नजर आई। तो कुल मिलाकर कल भी हंगामा हुआ, विपक्ष ने कई मुद्दों को लेकर सरकार को घेरा। देखना होगा आज क्या कुछ रहता है और आज की जो ताजा अपडेट रहेगी वो भी हम आपको लगातार बताते रहेंगे। खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए इस पर ज्यादा बातचीत करते हैं। अनिल मोर हमारे साथ जुड़ चुके हैं लाइव ज्यादा जानकारी के साथ। अनिल मोर, कल भी विपक्ष ने हंगामा किया, कई मुद्दों को लेकर सरकार को घेरा, चाहे वो आबकारी नीति की हम बात करें, पशु, आवारा पशुओं की बात कर लें, या फिर कहीं ना कहीं नीरस जो करार दिया गया अभिभाषण को, राज्यपाल के अभिभाषण को। आज क्या लगता है क्या कुछ मुद्दे रह सकते हैं जिन्हें लेकर विपक्ष हमलावर होने की कोशिश करेगा?
देखिए सीनम, बजट सत्र का आज तीसरा दिन है, जो तीसरा दिन है वो भी हंगामेदार रह सकता है। आज भी राज्यपाल के अभिभाषण पर चर्चा होगी। राज्यपाल के अभिभाषण के दौरान विपक्ष की तरफ से सरकार को घेरा जा सकता है। कल आपने देखा, चाहे खनन का मुद्दा हो, आवारा पशुओं का मुद्दा हो, आबकारी नीति हो, इन मुद्दों पर विपक्ष की तरफ से सत्ता पक्ष को घेरा गया और आज भी यही संभावना है कि विपक्ष की तरफ से सरकार को घेरा जाएगा। धोलीदारों का मुद्दा कल सदन में नहीं देखने को मिला। ऐसे में विपक्ष की तरफ से धोलीधारों के मुद्दे पर सरकार को घेरा जा सकता है, क्योंकि जो धोलीधार है, जो धोलीधारों को जो ज़मीन दी गई थी उस ज़मीन की रजिस्ट्रियाँ नहीं हो रही। जो पूर्व की हुड्डा सरकार थी उस वक्त ये नीति बनाई गई थी कि जो धोलीधार है वो उस ज़मीन की रजिस्ट्री करवा सकते हैं। तो ऐसे में धोलीधारों के मुद्दे पर सरकार को विपक्ष घेर सकता है। इसके अलावा आबकारी नीति की बात हो, आबकारी नीति का मुद्दा कल आपने देखने को मिला, कल भी सत्ता पक्ष को घेरा गया, आज भी विपक्ष की तरफ से घेरा जा सकता है। कर्मचारियों के मुद्दे हो, किसानों के मुद्दे हो, सारे मुद्दे जिनको लेकर विपक्ष काफ़ी आक्रामक नजर आ रहा है। इसके अलावा अगर बात करें जो सरकार की तरफ से कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया जाना था उसको लेकर भी सरकार को घेरा जा सकता है। वहीं जो दिल्ली में हिंसा चल रही है, दिल्ली में आपने देखने को मिला कि जिस तरीके से हिंसा चल रही है, 5 लोगों की जानें चली गई, इस तरीके से कानून व्यवस्था समेत कई मुद्दों को लेकर कहीं ना कहीं सरकार पर निशाना साधा जा सकता है।
जी अनिल, ये कई मुद्दे रहेंगे जिन्हें लेकर सरकार को घेरा जा सकता है, लेकिन उसके अलावा अगर हम बात करें तो जिस तरीके से कल हंगामा हुआ, जाहिर सी बात है सरकार ने भी अपने जवाब जो है तैयार करके रखे होंगे कि आज अगर ये मुद्दे उठाए जाते हैं तो इनका जवाब क्या सरकार को देना है।
देखिए, सरकार की तरफ से भी पूरी रणनीति बनाई जा चुकी है कि विपक्ष की तरफ से अगर कोई मुद्दा उठाया जाता है प्रश्नकाल में, विपक्ष की तरफ से जो सवाल पूछे जाते हैं उनका जवाब तो सत्ता पक्ष की तरफ से देना ही होता है। इसके अलावा सरकार की तरफ से अपनी रणनीति भी बनाई गई है। जिस तरीके से अगर धोलीदारों का मुद्दा विपक्ष की तरफ से उठाया जाता है, धोलीदारों के मुद्दे पर अगर विपक्ष सरकार को घेरता है तो सरकार की तरफ से जो सरकार के ब्राह्मण विधायक है वो जवाब दे सकते हैं, क्योंकि धोलीदारों का मुद्दा बड़ा एक कहीं ना कहीं ब्राह्मण वर्ग का कहना है कि जो धोलीदारों की जो ज़मीन है वो ब्राह्मणों को दान में दी हुई ज़मीन, उनकी रजिस्ट्री होनी चाहिए। इसके अलावा आबकारी नीति को लेकर कल आपने देखा कि उसमें भी काफ़ी हंगामा देखने को मिला। इसके अलावा आवारा पशुओं का मुद्दा, इन तमाम मुद्दों पर हंगामा देखने को मिला। SYL को लेकर भी हंगामा हो सकता है, क्योंकि जो SYL का केस है आज सुप्रीम कोर्ट में लिस्टिंग में उसका नंबर है, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट में केसों की सुनवाई होती है वो लिस्टिंग के हिसाब से होती है। तकरीबन 12-14 दिन से वो लिस्टिंग में वो केस तो लग रहा है, लेकिन उस पर सुनवाई नहीं हो पा रही। लेकिन संभावना ये भी बन सकती है कि अगर SYL की सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होती है तो SYL का मुद्दा एक बार फिर हरियाणा विधानसभा में देखने को मिल सकता है। SYL की गूंज एक बार फिर हरियाणा विधानसभा में गूंज सकती है।
चलिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया अनिल मोर इस तमाम जानकारी के लिए। आप नजर बनाए रखिएगा, आज क्या कुछ रहता है उस पर भी आपसे अपडेट हम जरूर लेंगे। तो 11 बजे से सदन की कार्यवाही शुरू होगी, देखना होगा क्या कुछ रहता है आज कार्यवाही के दौरान।